C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे विज्ञान की ध्वनी पाठे पुस्तक कक्षा आठ आडियो बुक विज्ञान कक्षा आठ अध्याए दो सूक्षमजीव मित्र एवं शत्रू प्रिष्ट सत्रह से प्रिष्ट एकतीस तक तो आईए अब सुनते हैं अध्याए दो सूक्षमजीव मित्र एवं शत्रू प्रिष्ट सत्रह आपने आसपास के स्थानों पर पौधूं एवं जन्तूं सहित अनेक सजीव देखे हैं। तथा इसकी सतह सफेद काले धब्बों से ढख जाती है। इन धब्बों को आवर्धक लेंस की सहायता से देखिए। आपको काले रंग की गोल सूक्ष्म सनरचनाईं दिखाई देंगी। क्या आप जानते हैं कि ये सनरचनाईं क्या हैं। ये कहां से आई हैं। 2.1 सूक्ष्म जीव क्रिया कलाप 2.1 बगीचे अत्वा मैदान से एक बीकर में थोड़ी सी गीली मिट्टी लीजिए तथा इसमें जल डालिए। मिट्टी के कन बैठ जाने के पश्चात जल की एक बूंद स्लाइड पर लेकर सूक्ष्म दर्शी की सहायता से इसका प्रेक्षण कीजिए। आप क्या देखते हैं। क्रिया कलाप 2.2 एक तालाब या पोखर से जल की कुछ बूंदें लीजिए। काँच की स्लाइड पर फैला कर सूक्ष्म दर्शी की सहायता से इनका प्रेक्षण कीजिए। क्या आपको सूक्ष्म जीव गती करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इन प्रेक्षणों से पता चलता है कि मिट्टी एवं पानी में अनेक छोटे-छोटे सूक्ष्म जीव उपस्थित रहते हैं। सूक्ष्म जीव इतने छोटे होते हैं कि उन्हें बिना यंत्र की सहायता के नहीं देखा जा सकता। इन में से कुछ जैसे के ब्रेड पर उगने वाले कवक को आवर्धक लेंस की सहायता से देखा जा सकता है, जबके अन्य बिना सूक्ष्म दर्शी की सहायता से दिखाई नहीं देते। यही कारण है कि इन्हें सूक्ष्म जीव कहते हैं। सूक्ष्म जीवों को चार मुख्य वर्गों में बांटा गया है। ये वर्ग हैं जीवानू, कवक, प्रोटोजुवा इवं कुछ शैवाल। जीवानू, शैवाल, प्रोटोजुवा इवं कवक के कुछ सामान्य सूक्ष्म जीव चित्र 2.1 से 2.4 में दर्शाय गए हैं। विशानू वाइरस भी सूक्ष्म होते हैं परंतु वे अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न हैं। वे केवल परपोशी में ही गुणन करते हैं। अर्थात जीवानू, पौधे अथ्वा जन्तु कोशिका में गुणन करते हैं। विशानू चित्र 2.5 में दर्शाय गए हैं। कुछ सामान्य रोग जैसे कि जुकाम, इंफ्लुएंजा, अर्थात फ्लू एवं अधिक्तर खांसी विशानू द्वारा होते हैं। कुछ विशेश रोग जैसे कि पोलियो एवं खसरा भी विशानू याने वाइरस द्वारा होते हैं। अतिसार एवं मलेरिया, प्रोटो जोआ द्वारा होते हैं, टाइफाइड एवं क्षाय रोग, टीबी, जीवानु द्वारा होने वाले रोग हैं। इन में से कुछ सूक्ष्म जीवों के विशय में आप कक्षा च्षै व कक्षा साथ में पढ़ चुके हैं। प्रिष्ट अठा रहे। इस प्रिष्ट पर सबसे उपर चित्र दो दशमलव एक दिखाया गया है, जिसका शीर्शक है जीवानु। इसमें बाई और गुलाबी रंग के कुछ जीवानु दिखाय गई हैं। ये हैं स्पाइरल जीवानु। जबके दाएं और दिखाय गए चित्र में जो जीवानु हैं, इन्हें कहते हैं छड़नुमा जीवानु। इस प्रिष्ट पर बीच में बाई और चित्र दो दशमलव दो दिखाया गया है। ये हैं शैवाल। इसमें बाई और हरे लाल रंग का एक जीव दिखाया गया है। ये है क्लिमाइडो मोनास। इसके साथ ही एक और चित्र दिखाया गया है। ये है स्पाइरो गाईरिया। इस प्रिष्ट पर बीच में दाई और चित्र दो दिखाया गया है। ये है प्रोटोजोवा। इसमें उपर बाई और हलके खाकी रंग का एक जीव दिखाया गया है। ये है अमीबा। इसके साथ ही दाई और एक चित्र दिखाया गया है। ये है पेरमीशियम। इस प्रिष्ट पर नीचे चित्र दो दिखाया गया है। कवक। इसमें बाई और सबसे पहले पौधे नुमा एक चित्र दिखाया गया है। इसे कहते हैं राई जोपस। ब्रेड मूल्ड। इसके साथ ही बीच में एक और चित्र दिखाया गया है। ये है पेनिसीलियम। और दाई और एक चित्र दिखाया गया है। ये है एसपरजिलस प्रिष्ट उन्नीस। इस प्रिष्ट में बाई और उपर चित्र 2.5 दिखाया गया है। ये विशानु हैं। 2.2 सुक्ष्मजीव कहां रहते हैं। सुक्ष्मजीव एक कोशिक हो सकते हैं जैसे के जीवानु, कुछ शैवाल इवं प्रोटोजोवा, अथवा बहु कोशिक जैसे के कई शैवाल इवं कवक। ये बरफीली शीत से उश्न याने गर्म सुरोतों तक हर प्रकार की परिस्थिती में जीवित रहे हैं। ये मरुस्थल इवं दल्दल में भी पाए जाते हैं। ये मनुश्य सहित सभी जन्तुओं के शरीर के अंदर भी पाए जाते हैं। कुछ सूक्ष्मजीव दूसरे सजीवों पर आश्रित होते हैं, जबके कुछ अन्य स्वतंतर रूप से पाए जाते हैं। अमीबा जैसा सूक्ष्मजीव अकेले रह सकता है, जबके कवक एवं जीवानू समुह में रहते हैं। 2.3 सूक्ष्मजीव और हम सूक्ष्मजीवों की हमारे जीवन में महत्वपून भूमिका है। इन में से कुछ हमारे लिए लाभदायक हैं, तथा कुछ अन्य, हानीकारक, तथा जीवों में रोग के कारक हैं। आईए, हम विस्तार से इसका अध्ययन करें। 3. मित्रवत सूक्ष्मजीव सूक्ष्मजीव विभिन कारियों में उप्योग किये जाते हैं। इनका उप्योग, दही, ब्रेड एवं केक बनाने में किया जाता है। प्राचीन काल से ही सूक्ष्म जीवों का उप्योग एलकोहल बनाने में किया जाता रहा है पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए भी इनका उप्योग किया जाता है उदाहरण के लिए कार्बनिक अवशिष्ट, सबजियों के छिलके, जन्तु अवशेश, विष्था इत्यादी का अपगटन जीवानूओं द्वारा किया जाता है तथा हानी रहित्पदार्थ बनते हैं स्मरण कीजिए, जीवानूओं का उप्योग औशधी उत्पादन एवं क्रिशी में मृदा की उर्वर्ता में व्रिद्धी करने में किया जाता है, जिससे नाइट्रोजन स्थिरी करण होता है दही एवं ब्रेड का बनाना आप कक्षासात में पढ़ चुके हैं कि जीवानूँ दूध को दही में परिवर्तित कर देते हैं पहेली ने एक प्रश्ण पूछा हमने अपनी मा को गर्म गुनगुने दूध में थोड़ा सा दही मिलाते हुए देखा है जिससे दही जम जाता है हमें आश्चर्य हुआ ऐसा क्यों? दही में अनेक सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जिनमें Lacto Bacillus नामक जीवानूँ प्रमुक है जो दूध को दही में परिवर्तित कर देता है वो दूध में जनन कर उसे दही में परिवर्तित कर देता है जीवानू, पनीर याने चीज, अचार एवं अनेक खाद्यपदार्थों के उत्पादन में सहायक है रवा याने सूजी, इडली एवं भटूरे का एक महत्वपून संघटक दही है क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसा क्यों है? जीवानू एवं यीस्ट, चावल के आटे के किनवन में सहायक होते हैं, जिससे इडली एवं डोसा बनता है क्रिया कलाप दो दशमलव तीन एक बरतन में आधा किलोग्राम आटा अत्वा मैडा लेकर उसमें थोड़ी सी चीनी डाल कर गर्म जल से मिलाईए प्रिष्ट पीस, इसमें थोड़ी मात्रा, एक चुटकी यीस्ट पाउडर मिला कर गूंथ लीजिए आप दो घंटे बाद क्या देखते हैं? क्या आपने गुथे हुए मैडे को उठा हुआ यानि फूला हुआ पाया? चित्र 2.6 इस चित्र में दो बरतन दिखाए गए हैं उपर दिखाए गए बरतन में यीस्ट पाउडर के साथ मैडा दिखाया गया है नीचे दिखाए गए बरतन में खमीर द्वारा उठा हुआ मैडा दिखाया गया है यीस्ट तीवरता से जनन करके श्वसन के दाउरान कारबन डायोकसाइड उतपादित करते हैं गैस के बुलबुले खमीर वाले मैडे का आयतन बढ़ा देते हैं चित्र 2.6 ये बेकिंग उद्द्योग में यीस्ट के उपियोग का आधार है जिसमें ब्रेड, पेस्ट्री इवं केक बनाए जाते हैं सूक्ष्म जीवों का वानिजिक उपियोग बड़े स्तर पर अलकोहल, शराब इवं एसिटिक आसिड के उत्पादन में सूक्ष्म जीवों का उपियोग किया जाता है जौ, गेहू, चावल इवं फलों के रस्में उपस्थित प्राक्रितिक शरकरा में यीस्ट द्वारा अलकोहल इवं शराब का उत्पादन किया जाता है क्रिया कलाप 2.4 500 ml का बीकर लेकर इसमें 3 चौथाई भाग तक जल भरिये इसमें 2 से 3 चमच चीनी घोलिये इसमें आधा चमच यीस्ट पाउडर डालिये इसे 4 से 5 घंटों के लिए उश्ण स्थान पर ढख कर रखिये अब विलयन को सूंग कर देखिये ये गंध एलकोहल की है जो चीनी के एलकोहल में परिवर्तित होने के कारण बना है चीनी के एलकोहल में परिवर्तन की ये प्रक्रिया किनवन अथवा फर्मेंटेशन कहलाता है इस प्रिष्ठ पर दाई और उपर पीले रंग के बकसे में एक चित्र दिखाया गया है ये हैं लूई पाश्चर लूई पाश्चर ने किनवन की खोज 1857 में की सूक्ष्म जीवों के औशधी ये उपियोग जब कभी आप बीमार पढ़ते हैं तो डॉक्टर आपको पेनिसिलिन का इंजेक्शन देते हैं अथ्वा कोई अन्य प्रती जैविक की गोली अथ्वा कैपसूल देते हैं इन ओशधीयों का स्रोत सूक्ष्म जीव हैं ये बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को नश्ट कर देती हैं अथ्वा उनकी वृद्धी को रोक देती हैं इस प्रकार की आउशधी को प्रती जैविक अथवा एंटी बायोटिक कहते हैं। आजकल जीवानू और कवक से अनेक प्रती जैविक आउशधीयों का उत्पादन हो रहा है। स्ट्रेप्टो माईसिन, टेट्रा साइकलिन और एरित्रो माईसिन सामान्य रूप से उप्योग की जाने वाली प्रती जैविक हैं, जिन्हें कवक एवं जीवानू से उत्पादित किया जाता है। किसी विशिष्ट प्रकार के सूक्ष्मजीव का संबर्धन करके प्रती जैविक का उत्पादन किया जाता है, जिन्हें अनेक रोगों की चिकित्सा में उप्योग में लाते हैं। इस प्रिष्ट पर नीचे पीले रंग के बकसे में एक चित्र दिखाया गया है। ये हैं अलेक्जैंडर फ्लेमिंग। सन 1929 में अलेक्जैंडर फ्लेमिंग जीवानू रोगों से बचाव हेतु एक संबर्धन पर प्रियोग कर रहे थे। अचानक उन्होंने संबर्धन तश्तरी पर हरे रंग की फफूंद के छोटे बीजानू देखे। उन्होंने पाया के ये फफूंद जीवानू की वृद्धी को रोकते हैं। ये तथ्य पाया के बहुत सारे जीवानू फफूंद द्वारा मारे गए। इस प्रकार फफूंद से पेनिसिलिन बनाई गए। प्रिष्ट 21 पशु आहार इवं कुककट आहार में भी प्रती जैविक मिलाए जाते हैं। जिसका उपियोग पशुओं में सुक्ष्म जीवों का संचरण रोकना है। प्रती जैविक का उपियोग कुछ पौधों के रोग नियंतरण के लिए भी किया जाता है। इस प्रिष्ट पर बाई और उपर पीले रंग के बकसे में कुछ विशेश जानकारी दी गई है। ध्यान रखना चाहिए कि डॉक्टर की सलाह पर ही प्रती जैविक की दवाएं लेनी चाहिएं तथा उस दवा का कोर्स भी पूरा करना चाहिए। यदि आप प्रती जैविक उस समय लेंगे जब उसकी आवशक्ता नहीं है तो अगली बार जब आप बीमार होंगे और आपको प्रती जैविक की आवशक्ता होगी तो वो उतनी प्रभावी नहीं होगी। इसके अतिरिक्त अनावशक रूप से ली गई प्रती जैविक शरीर में उपस्थित उपियोगी जीवानू भी नश्ट कर देती है। सर्दी जुकाम एवं फ्लू में प्रती जैविक प्रभावशाली नहीं हैं क्योंकि ये रोग विशानू द्वारा होते हैं। वैक्सीन याने टीका पहेली ने एक प्रश्ण पूछा। शिशु एवं बच्चों को टीका क्यों लगाया जाता है। जब रोग कारक सूक्षमजीव हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं, तो उनसे लड़ने के लिए हमारा शरीर प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है। शरीर को ये भी स्मरण रहता है कि वही सूक्षमजीव अगर हमारे शरीर में पुनह प्रवेश करता है, तो उससे किस प्रकार लड़ा जाए। अतह यदि मृत अथ्वा निश्क्रीय सूक्षमजीवों को स्वस्थ व्यक्ती के शरीर में प्रविश्ट कराया जाए, तो शरीर की कोशिकाईं उसी के अनुसार लड़ने के प्रतिरक्षी उत्पन्न करके रोगकारक को नश्ट कर देती हैं। ये प्रतिरक्षी हमारे शरीर में सदा के लिए बनी रहती हैं तथा रोगकारक सूक्षमजीव से हमारी सदा के लिए सुरक्षा होती है। इस प्रकार टीका अर्थात वैक्सीन कार्य करता है। हैजा, ख्षय, चेचक तथा हैपिटाइटिस जैसी अनेक बीमारियों को वैक्सीन याने टीके द्वारा रोका जा सकता है। इस प्रिष्ठ पर दाई और उपर पीले रंग के बकसे में एक चित्र दिखाया गया है। ये हैं Edward Jenner। Edward Jenner ने चेचक के लिए 1798 में चेचक के टीके की खोज की थी। आपके बचपन में आपको भी अनेक रोगों से रक्षा करने के लिए टीके दिये गए होंगे। क्या आप इन रोगों की सूची तैयार कर सकते हैं? इसके लिए आप अपने माता-पिता की मदद ले सकते हैं. सभी बच्चों को इन रोगों से सुरक्षा की आवशक्ता है. आवशक्ती के निकट के अस्पताल में उपलब्द होते हैं. बच्चों को पूलियों से बचाने के आपने टेलिविजन एवं समाचार पत्रों में पोलियो के टीका करण के विज्यापन पल्स पोलियो देखे होंगे। पोलियो ड्रॉप बच्चों को दिया जाने वाला वास्तव में एक टीका याने वैक्सीन है। चेचक के विरुद्ध विश्व व्यापी अभियान चलाया गया, जिसके परिणाम स्वरूप विश्व के अधिकांश भागों से चेचक का उन्मूलन हो गया। आजकल सूक्ष्म जीवों से टीके का उत्पादन बड़े स्तर पर किया जाता है, जिसमें मनुष्य एवं अनेक जन्तूओं को अनेक रोगों से बचाया जाता है। मिट्टी की उरवर्ता में व्रिध्धी, कुछ जीवानू इवं नीले हरे शैवाल, चित्र, दो दशमलव साथ, वायू मंडली ये नाइट्रोजन का स्थिरी करण करते हैं। इस प्रकार मृदा में नाइट्रोजन का संवर्धन होता है, तथा उसकी उरवर्ता में व्रिध्धी होती है। इन्हें सामान्यत है जैविक नाइट्रोजन स्थिरी कारक कहते हैं। प्रिष्ठ 22 इस प्रिष्ठ पर सबसे उपर चित्र दो दिशमलव साथ दिखाया गया है। नाइट्रोजन स्थिरी कारक साइनो बैक्टीरिया एक नीले हरे शैवाल परियावरण का शुद्धी करण। अपने विद्ध्यालय के माली को देखने के पश्चाथ पहेली, बूझो और दूसरे विद्ध्यार्थियों ने घरों व बगीचों से पतियां एवं फल सबजियों का कचरा एकत्र करके उसके निप्टान के लिए बनाए गए गड़े में डाला। कुछ समाई बाद इसका विघ्टन होने से ये खाद में परिवर्तित हो गया। पहेली और बूझो जानना चाहते हैं कि ये किस प्रकार हो सकता है। क्रिया कलाप 2.5 दो गमले लेकर प्रत्येक को मिट्टी से आधा भर दीजिये। इन्हें A एवं B चिन्हित कीजिये। A गमले में पौधों का कचरा भर दीजिये। तथा दूसरे गमले B में पौलिथीन की थैली, कांच की खाली बोतलें तथा प्लास्टिक के तूटे खिलोने इत्यादी भर दीजिये। उन्हें एक ओर रख दीजिये। तीन से चार सप्तह बाद उनका प्रिक्षन कीजिये। क्या आपको दूनों गमलों की वस्तुओं में कोई अंतर दिखाई देता है। यदि हाँ, तो क्या अंतर परिलक्षित होता है। आप देखेंगे कि गमला A के पादप अवशिष्ट का अपगटन हो गया है। उसे खाद में बदल दिया गया। इस प्रक्रिया में बने पोशक, पौधों द्वारा पुनह उपियोग किये जाते हैं। क्या आपने ध्यान दिया कि गमला B के पौलिथीन की थैली, काज की खाली बूतलों एवं खिलोनों के तूटे हुए टुकडों में इस प्रकार का परिवर्तन नहीं हुआ। सूक्ष्मजीव उन पर क्रिया करके खाद में परिवर्तित नहीं कर सकते। आप अक्सर बड़ी मात्रा में मृत जीवों को सड़ते हुए पादप वो कभी-कभी सड़ते हुए जन्तूओं के रूप में देखते हैं। आप देखते हैं कि कुछ समाई के बाद वो विलुप्त हो जाते हैं। इसका मुख्य कारण है कि सूक्ष्म जीव मृत जैविक अवशिष्ट का अपघटन करके उन्हें सरल पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं। ये पदार्थ अन्य पौधों एवं जन्तूओं द्वारा पुनह उपियोग कर लिए जाते हैं। इस प्रकार हानी कारक एवं दुरगंध युक्त पदार्थों का निम्नी करण करने के लिए हम सूक्ष्म जीवों का उपियोग करके परियावरण का शुद्धी करण कर सकते हैं। 2.4. हानिकारक सूक्ष्मजीव सूक्ष्मजीव अनेक प्रकार से हानिकारक है कुछ सूक्ष्मजीव मनुष्य, जन्तूओं एवं पौधों में रोग उत्पन्न करते हैं रोग उत्पन्न करने वाले ऐसे सूख्ष्म जीवों को रोगानु अथ्वा रोग जनक कहते हैं। कुछ सूख्ष्म जीव, भोजन, कपड़े इवं चमडे की वस्तूओं को संदूशित कर देती हैं। आईए उनकी हानिकारक गतिविधियों के विशय में और अधिक जानकारी प्राप्ट करें। प्रिष्ट 23 मनुष्य में रोग कारक सूख्ष्म जीव मनुष्य में रोग उत्पन करने वाले सूख्ष्म जीव, श्वास द्वारा, पेय जल इवं भोजन द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। संक्रमित व्यक्ति अथ्वा जन्तू के सीधे संपर्क में आने पर भी रोग का संचरण हो सकता है। सूख्ष्म जीवों द्वारा होने वाले ऐसे रोग जो एक संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में वायू, जल, भोजन अथ्वा कायक संपर्क द्वारा पहलते हैं, संचरणी ये रोग कहलाते हैं। इस प्रकार के रोगों के कुछ उदाहरण हैं, हैजा, सामान्य सर्दी जुकाम, चिकन पॉक्स एवं क्षय रोग। जब जुकाम से पीडित कोई व्यक्ति छीकता है, तो सुक्ष्म बूंदों के साथ हजारों रोग कारक वायरस याने विशानू भी वायू में आ जाते हैं। ये वायरस श्वास के साथ ली जाने वाली वायू के साथ शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। बूजू ने एक प्रश्न पूछा। तब आप संचरणिय रोगों का फैलना किस प्रकार रोकते हैं। पहेली ने उत्तर दिया। हमें चीकते समय अपने मुह एवं नाक पर एक रुमाल रखना चाहिए। अच्छा तो यही है कि संक्रमित व्यक्ती से परियाप्त दूरी बनाए रखी जाए। कुछ कीट एवं जन्तु ऐसे भी हैं जो रोगकारक सूक्ष्म जीवों के रोगवाहक का कार्य करते हैं। अप्शिष्ट पर बैठती है। रोगानु उसके शरीर से चिपक जाते हैं। जब मक्षी बिना धके भोजन पर बैठती है तो रोगानु का स्थानांतरण संभव है। जो भी व्यक्ति ऐसा संदूशित भोजन करेगा उसके बीमार पढ़ने की संभावना है। अतह ये सलाह दी जाती है कि भोजन को सदा ही ढख कर रखा जाए। बिना ढखे भोजन को खाने से बचना चाहिए। मादा इनोफलीस चित्र 2.8 मच्छर इसका अन्य उदाहरण है। मच्छर प्लाज्मोडियम मलेरिया पर जीवी का वाहक है। मादा एडीज मच्छर डेंगू के वाइरस का वाहक है। हम मलेरिया अथ्वा डेंगू का नियंतरण किस प्रकार कर सकते हैं। चित्र 2.8 मादा इनोफलीस मच्छर पहेली ने एक रोचक प्रश्न पूछा। अध्यापक हम से ऐसा क्यों कहते हैं कि अपने आसपास पानी एकत्रित नहोने दे। सभी मच्छर जल में उत्पन्न होते हैं। हमें पानी को कहीं भी रुका नहीं रहने देना चाहिए। कूलर, टायरों एवं फूलदानों इत्यादी में कहीं भी जल को एकत्र न होने दे। अतहे अपने आसपास के स्थानों को स्वच्छ इवं शुश्क रख कर हम मच्छरों को पैदा होने से रोक सकते हैं। ऐसे उपायों की सूची बनाने का प्रियास कीजिए जिसे अपना कर मलेरिया को फैलने से रोका जा सके। प्रिष्ठ 24 इस प्रिष्ठ पर एक सारणी दी गई है। सारणी 2.1 मनुष्य में सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले सामान्य रोग। इसके मुखे शीर्शक हैं मानव रोग, रोग कारक सूक्ष्म जीव, संचरन का तरीका, बचाव के उपाय, सामान्य। ख़य रोग रोग कारक सूक्ष्म जीव, जीवान, संचरन का तरीका, वायू, खसरा याने मीजल्स इसका रोगकारक सूक्ष्मजीव है वायू से या सीधे संपर्क के कारण पोलियो इसका रोगकारक सूक्ष्मजीव है वायू या जल से क्षय रोग, खसरा, चिकन-पॉक्स वो पोलियों के बचाव के उपाय हैं रोगी व्यक्ति को पूरी तरह से अन्य व्यक्तियों से अलग रखना रोगी की व्यक्तिगत वस्तियों को अलग रखना उचित समय पर टीका करण हैजा इसका रोग कारक सुक्ष्म जीव है जीवाणू, संचरण का तरीका है जल या भोजन टाइफाइड इसका रोग कारक सुक्ष्म जीव है जीवाणू, संचरण का तरीका है जल के माध्यम से हैजा और टाइफाइड के बचाव के सामान्य उपाए हैं व्यक्तिगत स्वच्छता एवं अच्छी आदतों को अपनाना, भली भांती, पके भोजन, उबला पेय जल एवं टीका करण। Hepatitis A इसका रोग कारक सूक्ष्म जीव है वाइरस, संचरण का तरीका है जल। बचाव के सामान्य उपाए हैं उबले हुए पेय जल का प्रियोग टीका करण। Malaria इसका रोग कारक सूक्ष्म जीव है प्रोटोजुवा, संचरण का तरीका है मच्छर। बचाव के उपाए हैं मच्छर दानियों का प्रियोग, मच्छर भगाने वाले रसायन का प्रियोग, कीट नाशक का छिड़काव एवं मच्छर के प्रजनन रोकने के लिए जल को किसी भी स्थान पर एकत्र न रहने दें। मनुष्य में होने वाले कुछ सामान्य रोग, उनके फैलने तथा रोकने के कुछ उपाए तालिका दो दिशमलव एक में दर्शाय गए हैं। जंतुओं में रोग कारक जीवाणूं। अनेक सूक्ष्म जीव केवल मनुष्य एवं पौधों में ही रोग के कारक नहीं हैं। वरन वे दूसरे जंतुओं में भी रोग उत्पन करते हैं। उदाहरण के लिए एंथ्रेक्स मनुष्य एवं मवेशियों में होने वाला भयानक रोग है जो जीवाणूं द्वारा होता है। गाय में खुर वह मुह का रोग वारस द्वारा होता है। इस प्रिष्ट पर बाई और नीचे पीले रंग के एक बकसे में एक चित्र दिखाया गया है। ये रॉबर्ट कूच का चित्र है। रॉबर्ट कूच ने सन 1886 में बैसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणूं की खोज की जो एंथ्रेक्स रोग का कारक है। पौधों में रोग उत्पन करने वाले सूक्ष्मजीव। अनेक सूक्ष्मजीव गेहु, चावल, आलू, गन्ना, संतरा, सेब इत्यादी पौधों में रोग के कारक है। रोग के कारण पसल की उपज में कमी आ जाती है। तालिका 2.2 में कुछ पादप रोग दर्शाई गए हैं। कुछ रसाइनों का प्रियोग करके इन सूक्ष्मजीवों पर नियंत्रण पाया जा सकता है। प्रिष्ट 25 इस प्रिष्ट पर सबसे उपर एक सारणी दर्शाई गई है। सारणी 2.2 सूक्ष्मजीवों द्वारा पौधों में होने वाले कुछ सामान्य रोग। इस सारणी के मुख्य शीर्शक हैं पादपरोग, सूक्ष्मजीव, संचरण का तरीका। नीम्बू कैंकर ये रोग जीवानूँओं द्वारा प्हेलता है और संचरण का तरीका है वायू। गेहूं की रस्ट ये पादपरोग कवक के द्वारा प्हेलता है। और संचरण का तरीका है वायू एवंबीच। भिंडी की पीट ये वारस द्वारा प्हेलता है और संचरण का तरीका है कीट। खाद्य विशाक्तन याने फूड पॉईजनिंग बूजो के एक मित्र ने उसे एक पार्टी में आमंतरित किया। वहां उसने अनेक प्रकार के व्यंजन खाई। घर आने पर उसे वमन याने उल्टी होने लगी। उसे अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर ने बताया के ये खाद्य विशाक्तन के कारण होने वाली स्थिती है। पहेली आश्चर्य चकित हो गई। पहेली को आश्चर्य होता है कि भोजन विश कैसे बन सकता है। सूक्ष्म जीवों द्वारा संदूशित भोजन करने से खाद्य विशाक्तन हो सकता है। हमारे भोजन में उत्पन होने वाले सूक्ष्म जीव कभी-कभी विशैले पदार्थ उत्पन करते हैं। ये भोजन को विशाक्त बना देते हैं, जिसके सेवन से व्यक्ति भयंकर रूप से रोगी हो सकता है। अत्वा कभी-कभी उसकी मृत्यू भी हो सकती है। अतह ये आवश्चक है कि हम भोजन को संदूशित होने से बचाएं। 2.5. खाद्य परिरक्षन अध्याए एक में हमने खाद्य बीजों के परिरक्षन एवं भंडारण के उपायों के विशाय में पढ़ा था। हम पके हुए भोजन का घर पर परिरक्षन किस प्रकार कर सकते हैं। आप जानते हैं कि खुले एवं नम स्थान पर रखी ब्रेड पर कवक आक्रमन कर देते हैं। सूक्ष्म जीव हमारे भोजन को संदूशित कर देते हैं। संदूशित भोजन से दुरगंध आने लगती है। इसका स्वाद भी खराब हो जाता है तथा रंग रूप में भी परिवर्तन आ सकता है। क्या भोजन का संदूशन एक रासाइनिक अभिक्रिया है। पहेली ने कुछ आम खरीदे। परंतु कई दिनों तक वो उन्हें नहीं खा पाई। बाद में उसने देखा कि वे सड़ गए हैं परंतु वो जानती है कि उसकी दादी द्वारा बनाया गया आम का अचार काफी समय तक संदूशित नहीं होता। वो भ्रमित है। आईए हम खाद्य परिरक्षण के कुछ सामान्य तरीकों का अध्ययन करें जिनका उपयोग हम अपने घरों में करते हैं। हमें इन्हें सूक्ष्म जीवों से बचाव के उपाई करना चाहिए। प्रिष्ट 26 रासाइनिक उपाई नमक एवं खाद्य तेल का उपयोग सूक्ष्म जीवों की वृद्धी को रोकने के लिए सामान्य रूप से किया जाता है। अतह इन्हें परिरक्षक कहते हैं। हम नमक अत्वा खाद्य अमल का प्रियोग अचार बनाने में करते हैं। जिससे सूक्ष्म जीवों की वृद्धी नहीं होती। सोडियम बेंजोएट तथा सोडियम मेटाबाइसलफाइट सामान्य परिरक्षक हैं। जैम एवं स्क्वैश बनाने में इन रसाइनों का उपयोग उन्हें संदूशित होने से बचाता है। नमक द्वारा परिरक्षन सामान्य नमक का उपयोग मानस एवं मचली के परिरक्षन के लिए काफी लंबे अर्से से किया जा रहा है। जीवानू की वृद्धी रोकने के लिए मानस तथा मचली को सूखे नमक से धक देते हैं। नमक का उपियोग आम, आवला एवं इमली के परिरक्षण में भी किया जाता है। चीनी द्वारा परिरक्षण जैम, जेली एवं स्क्वैश का परिरक्षण चीनी द्वारा किया जाता है। चीनी के प्रयोग से खाध्यपदार्थ की नमी में कमी आती है, जो संदूशन करने वाले जीवानूं की वृध्धी को नियंतरित करता है। तेल एवं सिरके द्वारा परिरक्षन तेल एवं सिरके का उप्योग अचार को संदूशन से बचाने में किया जाता है क्योंके इसमें जीवानूं जीवित नहीं रह सकते। सबजियां, फल, मचली तथा मांस का परिरक्षन इस विधी द्वारा करते हैं। गर्म एवं ठंडा करना आपने अपनी मां को दूध उबाल कर रखते हुए देखा होगा। उबालने से अनेक सूख्षम जीव नश्ट हो जाते हैं। इसी प्रकार हम अपना भोजन रेफरिजरेटर में रखते हैं क्योंके कम ताप सूख्षम जीवों की विधी को रोकता है। बूजो ने एक प्रश्ण पूछा। थैलियों में आने वाला दूध संदूशित क्यों नहीं होता। मेरी मां ने बताया कि ये दूध पाश्चरी करण क्या है। पाश्चरी कृत दूध को बिना उबाले इस्तेमाल किया जा सकता है क्योंके ये सूख्षम जीवों से मुक्त होता है। इसके लिए दूध को सत्तर डिगरी सेलसियस पर पंद्रह से तीस सेकंड के लिए गर्म करते हैं, फिर एका एक ठंडा कर उसका भंडारण कर लेते हैं। ऐसा करने से सूख्षम जीवों की व्रिधी रुक जाती है। इस प्रक्रिया की खोच लुई पाश्चर नामक वैज्यानिक ने की थी, इसी लिए इसे पाश्चरी करण कहते हैं। आज कल मेवे तथा सबजियां भी वायू रोधी सील किये गए पैकेटों में बेचे जाते हैं, जिससे सूख्षम जीवों से सुरक्षा होती है। 2.6 नाइट्रोजन स्थिरी करण आपने कक्षा 6 और 7 में राइजोबियम जीवानों के बारे में पढ़ा है, जो लेग्यूम पौधों दलहन में नाइट्रोजन स्थिरी करण में सहायक होते हैं। स्मरण कीजिए, राइजोबियम लेग्यूम पौधों की ग्रन्थिकाओं में रहते हैं, जैसे सेम और मटर जो एक सहजीवता है। कभी-कभी तडित विद्युत द्वारा भी नाइट्रोजन का स्थिरी करण होता है। परंतु आप जानते हैं कि नाइट्रोजन की मात्रा वायू मंडल में स्थिर रहती है। आपको आश्चरे होगा कि ये कैसे संभव है। आईए इसके विशाय में अगले भाग में समझते हैं। प्रिष्ठ 27 इस प्रिष्ठ पर बाई और उपर एक चित्र दिखाया गया है। हमारे वायू मंडल में 78 प्रतिशत नाइट्रोजन गैस है। नाइट्रोजन सभी सजीवों का आवश्चक संघटक है जो प्रोटीन, पर्णहरित, क्लोरोफिल, न्यूकलिक आसिड इवं बिटामिन में उपस्थित होता है। पौधे एवं जन्तू वायू मंडली ए नाइट्रोजन का उप्योग सीधे नहीं कर सकते। मिट्टी में उपस्थित जीवानु व नीले हरे शैवाल वायू मंडली ये नाइट्रोजन का स्थिरी करण करके नाइट्रोजन योगिकों में परिवर्तित कर देते हैं। जब nitrogen इस प्रकार उप्योगी योगिकों में परिवर्थित हो जाती है, पोधे इसका उप्योग मिट्टी में से जड़तंत्र द्वारा करते हैं. इसके पष्चात अवशोशित nitrogen का उप्योग प्रोटीन एवम अन्य योगिकों के संचलेशन में करते हैं. पौधों पर निर्भर करने वाले जन्तु उनसे प्रोटीन एवं अन्य नाइट्रोजनी योगिक प्राप्त करते हैं चित्र 2.1 शून्य पौधों एवं जन्तुओं की मृत्यों के बाद मिट्टी में उपस्थित जीवानू एवं कवक नाइट्रोजनी अप्षिष्ट को नाइट्रोजनी योगिकों में परिवर्तित कर देते हैं जो पौधों द्वारा पुनह उपियोग होता है कुछ विशिष्ट जीवानू नाइट्रोजनी योगिकों को नाइट्रोजन गैस में परिवर्तित कर देते हैं जो वायू मंडल में चली जाती है परिनाम तह वायू मंडल में नाइट्रोजन की मात्रा लगभग स्थिर रहती है इस प्रिष्ठ पर नीचे एक चित्र दिखाया गया है चित्र 2.1 शून्य नाइट्रोजन चक्र इस चित्र में सबसे नीचे मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजन के यौगिक दिखाए गए है यहां से एक तीर के निशान के द्वारा ये दर्शाया गया है कि जीवानु द्वारा नाइट्रोजन यौगिकों का गैसी ये नाइट्रोजन में परिवर्तन होता है और फिर एक और तीर के माध्यम से ये दिखाया गया है कि वायुमंडली ये नाइट्रोजन बन जाती है अलिए नाइट्रोजन का जीवानू इवं नीले हरे शैवाल द्वारा स्थिरी करण होता है। फिर अगले तीर द्वारा ये दर्शाया गया है कि जीवानू द्वारा स्थिर नाइट्रोजन को नाइट्रोजनी योगिकों में परिवर्तित कर दिया जाता है। और फिर उससे अगले तीर से ये दिखाया गया है कि मिट्टी में नाइट्रोजन के यौगिक उपस्थित होते हैं अब ध्यान से देखिए जहां वायू मंडलीय नाइट्रोजन लिखा है वहां अंदर की ओर एक तीर का निशान बना है उसके नीचे एक बक्से में लिखा है तड़ित द्वारा नाइट्रोजन स्थिरी करण और फिर आगे एक और तीर का निशान दिखाया गया है और वो मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजन के यौगिक वाले बक्से में जाकर मिल जाता है अब ध्यान से देखिए जिस बक्से में सबसे नीचे लिखा है मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजन के यौगिक वहां से बिलकुल बीच में एक तीर उपर की ओर दर्शाया गया है और उस तीर के उपर एक बक्से में लिखा है पौधों द्वारा अवशोशन अब उसी बक्से के दाई और एक और तीर बना है और उसके आगे एक बक्सा बना है जिसमें लिखा है जन्तुओं द्वारा पौधों को खाना और फिर इस बकसे के नीचे एक तीर का निशान बना है और आगे एक और बकसा बना है जिसमें लिखा है उत्सरजन एवं जीवों की मृत्यु द्वारा उत्पन नाइट्रूजन अप्शिष्ट और इस बकसे के नीचे से एक तीर का निशान बना है जो के जाके मिल जाता है उसी सबसे नीचे उपस्थित बकसे में जिसके बीच में लिखा है मिट्टी में उपस्थित नाइट्रूजन के यौगिक प्रिष्ट 28 प्रमुक शब्द शैवाल प्रतिजैविक प्रतिरक्षी जीवानू वाहक संक्रामक रोग किणवन कवक लैक्टो बैसिलस सूक्ष्मजीव नाइट्रोजन चक्र नाइट्रोजन स्थिरी करण पाश्चरी करण रोग जनक, परिरक्षन, प्रोटोजोवा, राइजोबियम, टीका, अर्थात वैक्सीन, विशाणू, यीस्ट, अर्थात खमीर आपने क्या सीखा? सूक्ष्मजीव अत्यंत छोटे होते हैं तथा बिना यंत्र की सहायता से अकेली आँखों से दिखाई नहीं देते ये बरफीले शीत मौसम से उष्ण जर्नों तथा मरुस्थल से दल्दल तक हर प्रकार के पर्यावरण में जीवित रह सकते हैं सूक्ष्मजीव वाईयू, जल, मिट्टी, पौधों इवं जन्तूओं के शरीर में पाए जाते हैं ये एक कोशिक एवं बहु कोशिक होते हैं जीवानू, कवक, प्रोटोजोव एवं कुछ शैवाल सूक्ष्मजीवों के अंतरगत आते हैं विशानू इनसे अलग हैं लिकिन फिर भी इसी वर्ग में सम्मिलित किये जाते हैं विशानू के वल परपोशी जैसे जीवानू, पादप या जन्तू में गुणन करते हैं कुछ सूक्ष्मजीव ओशदी एवं एलकोहल के वानिज्यक उत्पादन में उपियोगी हैं कुछ सूक्ष्मजीव जैविक कचरे जैसे के मृत पौधे इवं जन्तू अपशिष्ट को अपगटित कर सरल्पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं तथा वातावरण को स्वच्छ बनाते हैं प्रोटोजुआ, अतिसार तथा मलेरिया जैसे रोग उत्पन्न करते हैं कुछ सूक्ष्मजीव हमारे भोजन को विशाक्त कर देते हैं कुछ सूक्ष्मजीव लैग्यूम पौधों की जड़ों तथा ग्रन्थिकाओं में पाए जाते हैं ये वायूमंडलीय नाइट्रोजन को मिट्टी में स्थिरीकृत कर देते हैं जिससे मिट्टी की उरवर्ता में व्रिधी होती है मिट्टी में उपस्थित कुछ जीवानू और नीले हरे शैवाल वायू मंडली ए नाइट्रोजन को स्थिरी कृत कर नाइट्रोजनी योगिकों में परिवर्तित कर देते हैं। विशेश जीवानू, मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजनी योगिकों को नाइट्रोजन गैस में परिवर्तित कर देती हैं, जिसका निर्मोचन वायू मंडल में होता है. प्रिष्ट 29 अभ्यास 1. रिक्त स्थानों की पूर्ती कीजिए. क, सूख्ष्मजीवों को रिक्त स्थान की सहायता से देखा जा सकता है. cohort, नीले हरे शैवाल वायू से रिक्त स्थान का स्थिरी करण करते हैं, जिससे मिट्टी की उर्वर्ता में वृधी होती है. गर एलकोहल का उत्पादन रिक्तस्थान नामक सुक्ष्मजीव की सहायता से किया जाता है। गर हैजा रिक्तस्थान के द्वारा होता है। दो, सही शब्द के आगे सही का निशान लगाईए। कर, यीस्ट का उप्योग निम्न के उत्पादन में होता है। एक, चीनी, दो, एलकोहल, तीन, हाइड्रोक्लोरिक अमल, चार, ऑक्सिजन। ख, निम्न में से कौन सा प्रती जैविक है? एक, सोडियम बाइकार्बोनेट, दो, स्ट्रेप्टोमाईसिन, तीन, अलकोहल, चार, यीस्ट। ग, मलेरिया पर जीवी का वाहक है? एक, मादा, एनाफलीज मच्छर, दो, कौक्रोच, तीन, घरेलु मख़्ी, चार, तितली। ग, संचरणिये रोगों का सबसे मुख्यकारक है? एक, चीटी, दो, घरेलु मख़्ी, तीन, ड्रागन मख़्ी, चार, मकडी। ड, ब्रेड अथवा इडली फूल जाती है, इसका कारण है? एक, उश्णता, दो, तीसना, तीन, यीस्ट कोशिकाओं की वृद्धी, चार, माढने के कारण च, चीनी को एलकोहल में परिवर्थित करने के प्रक्रम का नाम है? एक, नाइट्रोजन स्थिरी करण, दो, मोल्डिंग, तीन, किनवन, चार, संक्रमन तीन, कॉलम एक के जीवों का मिलान कॉलम दो में दिये गए, उनके कारे से कीजिए कॉलम एक, क, जीवानू, ख, राइजोबियम, ग, लैक्टो बेसिलस, ग, यीस्ट, ड, एक प्रोटोजुआ, च, एक विशानू कॉलम दो, एक, नाइट्रोजन स्थिरी करण, दो, दही का जमना, तीन, ब्रेड की बेकिंग, चार, मलेरिया का कारक, पांच, हैजा का कारक, चै, एड्स का कारक, साथ, प्रतिजैविक उत्पादित करना, चार, क्या सूक्ष्म जीव बिना यंत्र की सहायता से देखे जा सकते हैं, यदी नहीं, तो वे कैसे देखे जा सकते हैं, प्रिश्ट, तीस, पांच, सूक्ष्म जीवों के मुख्य वर्ग कौन-कौन से हैं, चै, वायू मंडली ए नाइट्रोजन का मिट्टी में स्थिरी करण करने वाले सूक्ष्म जीवों के नाम लिखिए, साथ, हमारे जीवन में उप्योगी सूक्ष्म जीवों के बारे में दस पंक्तियां लिखिए, आठ, सूक्ष्म जीवों द्वारा होने वाले हानिकारक प्रभावों का संग्षिप्त विवरण कीजिए, नौ, प्रतिजैविक क्या हैं, प्रतिजैविक लेते समय कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए, विस्तारित अधिगम, क्रिया कलाप, इवंपरियोजनाई, एक, खेत में चने अत्वासेम का एक पौधा समूल उखाड़िये, इसकी जड़ों का प्रेक्षन कीजिए, आपको कुछ जड़ों में कुछ गोल उभार दिखाई देंगे, ये जड़ों की ग्रन्थिकाएं हैं, एक जड़ का चित्र बनाकर ग्रन्थिका दर्शाईए, दो, जैम तथा जली के लेबल एकत्र कीजिए, इसके उपर छपे संगटकों के नामों की सूची बनाईए, तीन, एक डॉक्टर से संपर्क कर पता लगाईए कि किसी प्रतिजैविक का बहुत अधिक प्रियोग क्यों नहीं करना चाहिए, इसकी संक्षिप्त रिपोर्ट तैयार कीजिए, चार, प्रोजेक्ट आवशक सामगरी, दो परखनली, मारकर पेन, चीनी, यीस्ट पाउडर, दो गुबारे एवं चूने का पानी, दो परखनली लेकर इन पर A तथा B निशान लगाईए, परखनलीयों को एक स्टैंड में लगा दीजिए, तथा उपर का थोड़ा सा स्थान छोड़कर इन्हें पानी से भर दीजिए, प्रत्येक परखनली में दो चम्मच चीनी डालिए, परखनली बी में एक चम्मच यीस्ट पाउडर डाल दीजिए, दो भुबारों को थोड़ा सा फुला कर प्रत्येक परखनली के मुख पर लगा दीजिए, इन्हें एक उश्न स्थान एवं सूर्य के प्रकाश से दूर के स्थान पर रख दीजिए, तीन-चार दिन तक प्रती दिन इसका प्रेक्षन कीजिए, अपने प्रेक्षन नोट बुक में रिकॉर्ड कीजिए तथा इनकी व्याख्या के लिए सोचिए, अब एक अन्य परक्षनली लीजिए तथा इसमें एक चौथाई भाग तक चूने का पानी भरिए, परक्षनली बी से गुबारा इस प्रकार हटाईए कि गुबारे के अंदर की गैस बाहर न निकल पाई, अब इसे चूने के पानी वाली परक्षनली पर लगा कर भली भांती हिलाईए, अपने प्रेक्षन की व्याख्या कीजिए, इस प्रिष्ट के सबसे नीचे एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें दो परक्षनलियां हैं, परक्षनली A और परक्षनली B, परक्षनली A के उपर एक गुबारा लगा है, जो के फूला हुआ नहीं है, परक्षनली B के उपर जो गुबारा लगा है, वो पूला हुआ है, क्या आप जानते हैं? जीवानु प्रिथवी पर मनुष्य के बहुत पहले से रह रहे थे ये बहुत सख्त जीव हैं इसलिए वे कठिन परिस्थिती में रह सकते हैं वे मिट्टी के बरतन में उबलते तथा ठंडे बरफीले पानी में जीवित पाए गए हैं वे कास्टिक सोडा की जील और सांद्र सल्फ्यूरिक आसिड के पोखरे में पाए गए हैं वे अनेक किलोमीटर की गहराई में जीवित रह सकते हैं वे संभवत है अंतरिक्ष में भी रह सकते हैं एक प्रकार का जीवानू कैमरे पर देखा गया जो चंद्रमा पर दो वर्षों से था संभवत है कोई परियावरण ऐसा नहीं है जिसमें जीवानू जीवित न रह सकें इसी के साथ अठारह अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय दो यहां समाप्त हुआ